नमस्कार, झारखंड राज्य के सभी परेशान किसानों और प्रज्ञा केंद्र संचालकों को मेरा नमस्कार। मुझे पता है कि आप लोग बहुत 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 परेशान हैं और कंफ्यूज्ड भी हैं, क्योंकि एक जो Mazak Yojna आई है जिसे आमतौर पर सुखाड़ योजना कहा जा रहा है सरकार के द्वारा, इस Mazak Yojna से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई दिशा निर्देश या किसी भी प्रकार से कोई भी जानकारी पब्लिक डोमेन में उपलब्ध नहीं है सही तरीके से, और जो जानकारी उपलब्ध है उसमें भी हर दिन फेरबदल हो रहा है। आज का अगर मैं आपको वीडियो, आज का अगर मैं आपको रिसिप्ट दिखाऊं, ये आप रिसिप्ट देख रहे हैं, राज्य सरकार द्वारा आवेदन जमा करने की यह सुविधा केवल एक रुपये में उपलब्ध कराई गई है। मतलब आप देख सकते हैं कि आज का रिसिप्ट कुछ अलग टाइप का है, पिछले कुछ दिनों का रिसिप्ट कुछ अलग टाइप का था। मतलब सरकार लगातार पोर्टल में चेंज कर रहा है, पोर्टल सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। ऐसा लगता है जैसे किसान सारे अचानक दो दिनों में कहीं भाग के चले जाते। किसानों के लिए ना कोई प्रॉपर तैयारी थी ना और कुछ था, बस हड़बड़ी में आवेदन करवाना था, अपना फोटो जल्दबाजी में प्रचार करवाना था, ऐसा लगता है इसे देख करके। अगर आपका वेबसाइट बन करके तैयार नहीं हुआ था तो हड़बड़ी में लॉन्च करने की क्या ज़रूरत थी? और वैसे अगर आपने हड़बड़ी में लॉन्च किया भी तो काम क्या हो रहा है, कोई काम तो हुआ नहीं। तो बेवजह आपने वेबसाइट क्यों पब्लिक डोमेन में ला दिया? बेवजह सिर्फ किसानों को परेशान करने के लिए और प्रज्ञा केंद्र संचालकों को परेशान करने के लिए। जो प्रज्ञा केंद्र संचालक एक आवेदन को पाँच मिनट में कंप्लीट कर सकते हैं, उस आवेदन को कंप्लीट करने में है एक प्रज्ञा केंद्र संचालक को बीस से पच्चीस मिनट या तीस मिनट लग जा रहा है। क्या, क्यों ऐसे वेबसाइट को आप बना रहे हैं? सबसे पहली बात और बड़ी सवाल ये है। और अगर आप देखेंगे ये जो योजना अभी जो आई, आई है शायद तेईस नवंबर के आसपास में, मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना, और यहाँ पर आप देखिए पंजीकरण का ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ आप लिंक देखिएगा M S R Y dot Jharkhand dot G O V dot in. मैं पंजीकरण के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ का लिंक जो है वो बदल जाएगा। देखिए मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ का लिंक पर ध्यान आप दीजिएगा, बदल गया J R F R Y dot Jharkhand dot dot G O V dot in. मतलब अगर आप मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना में अगर आप आवेदन करते हैं तो वो पुनः इसी वेबसाइट पर ले जाता है जो वेबसाइट पहले चल रहा था झारखंड राज्य फसल राहत योजना के नाम से, जिसका आवेदन 15 सितंबर को ही बंद कर दिया गया था। तो अगर आवेदन आपने 15 सितंबर को ही बंद कर दिया तो अचानक आज आपको ख्याल कैसे आ गया कि पुनः इसको चालू करना है? एक सवाल ये। दूसरा सवाल, अगर आप यही योजना में पंजीकरण करवा रहे हैं तो बार-बार एक ही काम को आप क्यों किसानों से करवा रहे हैं? क्यों किसानों को और आम जनता को आप बेवकूफ़ बनाने का काम कर रहे हैं?
इसका भी लिंक देखिए वही है J R F R Y dot Jharkhand dot dot G O V dot in, जैसा कि आपको यहाँ पर पंजीकरण के बाद यहाँ पर जो आपको मिला था। सॉरी मेरा अगला टैब में खुल गया। अगर हम यहाँ इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए फिर वही आ जाता है, फिर से बैक करेंगे फिर एम एस आर वाई वाला आ जाएगा। तो अब आप देखिए कि यही ये दोनों का दोनों अगर एक ही प्रकार का स्कीम है तो दोनों में दो रजिस्ट्रेशन क्यों कराया जा रहा है? और अगर आपको हकीकत में किसानों को पैसा देना होता तो आप ये सब नौटंकी नहीं करवाते। ये नम, नौटंकी नंबर वन पहले इसमें हुआ पंद्रह सितंबर तक, उसके बाद बंद हो गया और फिर से अभी चालू हुआ, फिर से अब इसमें भी काम शुरू हो गया है, इससे भी आप आवेदन कर सकते हैं। और नौटंकी नंबर टू फिर इसको लाया गया। इस नौटंकी नंबर टू में भी किसानों को सेम वही जो है वो था कि अपना डॉक्यूमेंट वगैरह लेकर के आइए, सारा यहाँ पर आप ऑनलाइन कीजिए, आपको पैंतीस सौ रुपये मिलेगा। मतलब आपको पैसा देना है कि नहीं देना है ये पता नहीं, लेकिन किसानों को परेशान ज़रूर करना है। और किसान भी बार बार प्रज्ञा केंद्र आ रहे हैं और वापस घूम घूम करके जा रहे हैं क्योंकि उनका काम नहीं हो रहा है, सर्वर नहीं है। प्रज्ञा के संचालक भी दिन दिन भर किसानों के भीड़ से परेशान हैं और इसके अलावे इस बात को लेकर के परेशान है कि सर्वर नहीं रहता है, एक आवेदन काफ़ी देर में हो रहा है। तो जो देर हो रहा है, अगर हम एक आवेदन को पाँच मिनट में कर सकते हैं तो हमको उससे जो इनकम होता, मान लीजिए पाँच रुपये हमारा इनकम पाँच मिनट में हो जाता है, वही काम को हम तीस मिनट में कर रहे हैं और इनकम हमारा वही पाँच मिनट हो रहा है। तो कुल मिलाकर के सबसे ज़्यादा नुकसान तो प्रज्ञा के संचालकों का हो रहा है। उसकी भरपाई करने के लिए आप ज़रा सा भी तैयार नहीं हैं। आप बोल रहे हैं एक ही बार पेमेंट लीजिए चालीस रुपये और सारे कामों को कीजिए, ये कहाँ से हो पाएगा? फिर से नियम निकाले कि अच्छा चालीस टका के वाई सी वाला जो काट रहे हैं वो, फिर तीसरा नियम निकाले कि अब एक रुपया वाला टोकन कटेगा। कमाल है। अगर आपकी तैयारी नहीं थी, होमवर्क अगर आप बढ़िया से नहीं किए हुए थे तो बढ़िया से होमवर्क कर लेते, किसान कहीं भाग नहीं रहे थे और आप उनको राहत तुरंत पहुंचा नहीं रहे हैं, नौटंकी ही कर रहे हैं अभी तक। जब राहत पहुंचाइएगा तब समझेंगे कि आपने राहत पहुंचाया। नाम भले ही आपने झारखंड राज्य फसल राहत योजना और सुखाड़ राहत योजना नाम भले ही रख दिया, राहत किसी को नहीं मिला। किसान को किसान को जो सूखा पड़ा है उसमें और आप सूखा पड़ा रहे हैं और ज़्यादा आपको बारिश जहाँ कराना चाहिए था वहाँ पर आप बारिश नहीं करा रहे हैं, किसानों को परेशान कर रहे हैं। बार बार आप प्रज्ञा केंद्र जाइए, ऐसा लगता है जैसे किसानों के पास कोई काम ही नहीं है। वो बार बार जाएंगे प्रज्ञा केंद्र, जाकर के आवेदन करवाएंगे और फिर एक एक पहले इस योजना में आवेदन कराएंगे, फिर आप बोलिएगा कि और एक और योजना आया इसमें आवेदन कराइए, कल बोलिएगा एक और नौटंकी आया उसमें कीजिए। इस प्रकार से कितना मजाक कीजिएगा मुख्यमंत्री जी, थोड़ा सा सो तो समझिए कम से कम। आपको अपना फ़ोटो ही छपवा छपवाना था, पहले वाला प्रिंट में नहीं निकलता था आपका फ़ोटो और बादल जी का जो कि कृषि मंत्री जी हैं, दोनों का अगर फ़ोटो नहीं निकलता था तो बोल पहले से आप तैयारी करके पहले से अपना फ़ोटो छपवा लेते ना, अच्छा रहता। खैर ठीक है, किसानों को परेशान होने दीजिए, प्रज्ञा केंद्र को भी परेशान होने दीजिए, खूब परेशान होने दीजिए। और भाइयों अगर आप लोग देख रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में आप लोग भी कमेंट कीजिए कि आखिरकार आ, मैंने जो कहा क्या वो सही है या नहीं है? आप लोग भी कम से कम अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। कहीं ऐसा नहीं कि हम ही हम ही को लगे कि केवल हम ही ऐसा सोच रहे हैं। आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर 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 लिखिएगा। एक और बात, अगर किसानों की मदद करनी है हकीकत में, अगर मान लीजिए मुख्यमंत्री के स्थान पर अगर आपको चयनित कर लिया जाता तो आप क्या करते? अगर मान लीजिए किसानों को हमको पैसा देना है तो हम क्या करते? किसानों का आधार कार्ड लेते, बैंक खाता लेते और आईएफएससी कोड लेते, यही तीन चीज़ों की ज़रूरत होती। अगर आधार से पैसा भेजना होता तो फिर आधार नंबर से हो जाता काम, लेकिन चलिए मैं तीन चीज़ों को ले रहा हूँ, आधार, अकाउंट और आईएफएससी कोड। ये तीन चीज़ अगर आपके पास है तो आप किसी के खाते में पैसा भेज सकते हैं। मुख्यमंत्री जी, अगर आप जो है वो इस वीडियो को देखिएगा तो आप थोड़ा ज़रूर देखिएगा कि अगर किसानों को पैसा देना हो तो वैसी स्थिति में आपको आधार, अकाउंट, आईएफएससी कोड की ज़रूरत होगी और झारखंड के 31 लाख किसानों का डेटा यहाँ पर आपको मिल जाएगा प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना पर। तो यहाँ से आप वो डेटा ले सकते थे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं, ये प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की Official Website है और यहाँ पर जब हम झारखंड पर क्लिक करेंगे, ये रहा झारखंड। झारखंड के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे आप देखिए लिखा हुआ है फार्मर रजिस्टर्ड इकतीस लाख, इकतीस लाख आठ सौ पचासी और फंड ट्रांसफ़र बारह लाख कुछ है। चलिए ठीक है, कुल मिलाकर के इकतीस लाख किसानों का डेटा जो है वो झारखंड के किसानों का डेटा सरकार के पास है, जिसे आप आसानी से प्राप्त कर सकते थे। जिला वाइज और ब्लॉक वाइज भी ये डेटा मिल जाता है आसानी से। प्रत्येक जो है वो सीओ मतलब जो सर्किल ऑफिसर होता है वो भी ये डेटा दे सकते हैं, किसानों का आधार अकाउंट दोनों दे सकते हैं। आधार नंबर और अकाउंट नंबर सीओ साहब के पास भी होता है, उनके लॉगिन से निकाला जा सकता है या फिर डिस्ट्रिक्ट से भी निकाला जा सकता है या फिर राज्य लेवल से भी निकाला जा सकता है। अगर आप मांगते कि किसानों का हमका डे, हमको डेटा चाहिए, हम उनके खाते में पैसा भेजेंगे, तो डेफिनेटली आपको वो डेटा मिल जाता है। अगर हकीकत में पैसा भेजने में अगर आपको परेशान नहीं करवाना होता किसानों को, तो आराम से आप ये काम करा सकते थे। इकतीस लाख किसानों को आप आराम से पेमेंट दे सकते थे। दूसरी, तो आप अगर ये काम कर सकते थे, इकतीस लाख किसानों की जब जानकारी आपके पास थी तो आपने उनको खाते में पैसा क्यों नहीं दिया? दूसरी बात, जो लोग पीएम किसान में रजिस्टर नहीं थे आप उनके लिए केवल आवेदन की प्रक्रिया रख देते कि केवल वो लोग जो है वो आवेदन जो है वो करा लें। अगर इसके अलावे भी अगर आप केवाईसी ही कराना चाहते थे तो केवल केवाईसी करवा लेते कि अपना फिंगर प्रिंट के द्वारा जो जो डेटा है उसका एक, एक बार केवाईसी हो जाए, तो किसानों को उतनी परेशानी नहीं होती। प्रॉपर रूप में आप एक वेबसाइट बनवा लेते, बढ़िया वेबसाइट जो बढ़िया तरीके से काम करता है। हर दिन जो है वो वेबसाइट ही आपका फेल हो जा रहा है। आपको मैं दिखा दूँ कि ये है सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है फेमस है। और आप देखिए जैसे ही मैंने लिखा तुरंत ओपन हो जाता है ये वेबसाइट, इतना फास्ट और इतना बढ़िया तरीके से इस वेबसाइट को बनाया गया। और ऐसे बहुत सारे वेबसाइट हैं जो बहुत अच्छा तरीके से काम करता है। तो क्या सरकार इस प्रकार से वेबसाइट नहीं बनवा सकती थी? बनवा सकती थी, फिर किसानों को परेशान कैसे करते? मेन मुद्दा जो है वो किसानों की परेशानी और प्रज्ञा केंद्र संचालकों की परेशानी से जुड़ा हुआ है। आप कम से कम ये काम मत कीजिए।
अगर किसानों को पैसा ट्रांसफ़र कराना है, करना है तो आराम से आप किसानों का डेटा यहाँ से ले सकते हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से। अगर आप मजदूरों को किसी प्रकार से कोई राहत देना चाहते हैं तो श्रम पोर्टल जो बना हुआ है, जहाँ अभी श्रम कार्ड जो बन रहा था, वहाँ से आप जो है वो मज़दूरों का भी डेटा ले सकते हैं। तो मज़दूरों का डेटा आराम से आपको मिल जाएगा, किसानों का डेटा आपको आराम से मिल जाएगा। बार बार ये सब नौटंकी करके क्या फ़ायदा, ये बेवजह ये सब योजनाएँ ला करके क्या फ़ायदा, झूठ मूठ का दो दो, एक ही काम करने के लिए दो दो वेबसाइट है, आप देख सकते हैं, एक ही काम करने के लिए दो दो वेबसाइट बनाया गया है और आवेदन दोनों में अलग अलग भी करना पड़ता है। तो कमाल, इसके बारे में ज़्यादा जानकारी जो कस्टमर केयर को भी पता नहीं है, जो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव है उनको भी पता नहीं, वो भी बोलते हैं हो सकता है कि आगे मर्ज कर दिया जाएगा। मेरा एक वीडियो है, आप देख लीजिएगा, जिसमें मैंने कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव से बात किया था, उन्हें भी नहीं पता। तो पता नहीं है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। भाइयों आप लोग भी बताइएगा और जितने भी व्यूअर्स हैं वो सारे आप लोग भी बताइएगा कि मैंने जो कहा वो सही है या नहीं है। कम से कम अगर सरकारों को हकीकत में राहत देना हो, अगर किसानों को राहत देना चाहते हैं तो श्रम आप जो है वो किसान सम्मान निधि से डेटा ले सकते हैं किसानों का, और अगर आपको मजदूरों को देना है तो श्रम पोर्टल से आप ले सकते हैं आराम से डेटा। आराम से आप उनके खाते में कुछ राशि भेज सकते हैं, भले आप अपने नाम से ही भेजिए, आप खूब अपना प्रचार कराइए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। राजनीति में है थोड़ा बहुत प्रचार भी ज़रूरत होता है, वो अलग बात है। तो इस प्रकार से आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर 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 कमेंट बॉक्स में बताइएगा। योजना से संबंधित मैं और कुछ जानकारी नहीं देना चाहता हूं, क्योंकि इस योजना से संबंधित जो है वो जानकारी आपको मैं बता चुका हूं। फिर से आप देख सकते हैं झारखंड राज्य फसल राहत योजना पोर्टल को पुनः चालू किया गया, इस पोर्टल को फिर से चालू कर दिया गया है। अगर जिन जिन किसान भाइयों ने अभी तक आवेदन नहीं किया है वो पुनः आकर के पहले किसान पंजीकरण कीजिए, फिर किसान लॉगिन कीजिए, फिर उसके बाद जो है वो केवाईसी कर लीजिए, और केवाईसी करने के बाद जो है वो फिर आप जाइए और ये सुखाड़ योजना में भी अपना आवेदन कीजिए, और अपना उसके बाद जो है वो आप चैन की नहीं, चैन की नींद तो आप नहीं सो सकते क्योंकि पता नहीं फिर से सरकार कोई योजना ला देगी तो। चलिए ठीक है, जिन जिन किसानों ने अभी तक आवेदन नहीं किया है वो सारे किसान भाइयों से अनुरोध है कि आप लोग आवेदन कर दें। जब सरकार ने लाया है तो आपको करना ही पड़ेगा, नहीं तो इसका लाभ मिलेगा नहीं। धन्यवाद।